Good morning students Girdhar das mundhra Bal Bharti माध्यमिक विद्यालय के यूट्यूब चैनल में आप सब बच्चों का स्वागत है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि कोरोना भी पूर्ण रूप से नहीं गया है, इसलिए कलेक्टर के निर्देशानुसार कक्षा एक से आठवीं तक के विद्यार्थियों का अवकाश और ऑनलाइन क्लास लगाने का आदेश दिया गया है। इसलिए आप घर पर रहें और सुरक्षित रहें। और आज हम ऑनलाइन क्लास में पाठ नौ टिकट एल्बम पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज हम देखते हैं टिकट एल्बम की क्या कहानी है। वैसे मैं आपको थोड़ा संक्षिप्त रूप में बता देती हूँ कि टिकट एल्बम मतलब कि टिकटों का एल्बम, डाक टिकट होते हैं ना हमारे, उनके बारे में इसमें बताया गया है। ये एक कहानी है जिससे में जिसमें राजप्पा और नागराजन दो के पास में अपना अपना एल्बम है। राजप्पा ने अपना एल्बम बहुत ही मेहनत से बनाया था और नागराजन के पास जो एल्बम था वो एल्बम उसके मामा जी ने सिंगापुर से उसके लिए भिजवाया था। तो उसी एल्बम के बारे में आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिए टिकट एल्बम, ये कहानी हमारे लिखी है सुंदरा राम स्वामी जी ने, ठीक है। कहानी यहाँ से शुरू होती है। अब राजप्पा को कोई नहीं पूछता, आजकल सब के सब नागराजन को घेरे रहते। नागराजन घमंडी हो गया है। राजप्पा सारे लड़कों में कहता फिरता, पर लड़के भला कहाँ उसकी बातों पर ध्यान देते। नागराजन के मामा जी ने सिंगापुर से एक एल्बम भिजवाया था, वह लड़कों को दिखाया करता। सुबह पहले घंटे के बजने तक सभी लड़के नागराजन को घेर कर एल्बम देखा करते। मतलब कि नागराजन अपना एल्बम SCHOOL लेके जाता था और वह अपना एल्बम सभी बच्चों को दिखाता था। आधी छुट्टी के वक्त भी उसके आसपास लड़कों का जमघट लगा रहता। कई लोग टोलियों में उसके घर तक हो आए। नागराजन शांतिपूर्वक सभी को अपना एल्बम दिखाता, पर किसी को हाथ नहीं लगाने देता। एल्बम को गोद में रख लेता और एक एक पन्ना पलटता। लड़के बस देखकर खुश होते। देखिए बच्चों, इस तरीके से जमघट लग जाता था, मतलब कि आसपास भीड़ हो जाती थी। नागराजन, लड़के लड़कियां उसका एल्बम देख रहे हैं। और तो और कक्षा की लड़कियां भी उस एल्बम को देखने के लिए उत्सुक थी। पार्वती लड़कियों की अगुआ बनी, मतलब कि नेता बनी और एल्बम मांगने आई। लड़कियों में वही तेज तर्रार मानी जाती थी। नागराजन ने कवर चढ़ाकर एल्बम उसे दिया। शाम तक लड़कियां एल्बम देखती रही, फिर उसे वापस कर दिया। अब राजप्पा के एल्बम को कोई पूछने वाला नहीं था। वाकई उसकी शान अब घट गई थी। राजप्पा के एल्बम की लड़कों में काफ़ी तारीफ़ रही। मधुमक्खी की तरह उसने एक एक टिकट करके जमा किए थे। उसे तो बस यह एक यही धुन सवार थी। सुबह आठ बजे वह घर से निकल पड़ता। टिकट जमा करने वाले सारे लड़कों के चक्कर लगाता। दो ऑस्ट्रेलिया के टिकटों के बदले एक फिनलैंड का टिकट लेता, दो पाकिस्तान के बदले एक रूस का। बस शाम जैसे ही घर लौटता, बस्ता कोने में पटक कर अम्मा से चबेने लेकर निक्कर की जेब में भर लेता और खड़े खड़े कॉफ़ी पीकर निकल जाता। चार मील दूर अपने दोस्तों के घर से कनाडा का टिकट लेने पगडंडियों में होकर भागता। पगडंडियाँ क्या होती है बच्चों, पता है आपको? मैं बताती हूँ। पगडंडिया वह स्थान है जहाँ से लोग पैदल जाते हैं। कहाँ जाते हैं? पैदल जाते हैं। SCHOOL भर में उसका एल्बम सबसे बड़ा था। मतलब कि पूरे SCHOOL में राजप्पा का जो एल्बम था वह बहुत ही बड़ा था। सरपंच के लड़के ने उसके एल्बम को पच्चीस रुपए में खरीदना चाहा, पर राजप्पा नहीं माना। कौन नहीं माना था? राजप्पा। घमंडी कहीं का। क्या कहा उसने? सरपंच के लड़के ने उसे क्या कहा? घमंडी कहीं का। राजप्पा बड़बड़ाया, मनी मन उसने कहा। फिर उसने तीखा जवाब दिया था, तुम्हारे घर में जो प्यारी बच्ची है ना, उसे दे दो ना तीस रुपए में। सारे लड़के ठहाका मारकर हंस पड़े, मतलब ज़ोर से हंस पड़े। पर अब कोई उसके एल्बम की बात नहीं करता। और तो और अब सब उसके एल्बम की तुलना नागराजन के एल्बम से करने लगे। सब कहते हैं राजप्पा का एल्बम क्या है? फिसड्डी है। फिसड्डी शब्द का जानते हो बच्चों क्या होता है? फिसड्डी का मतलब है ना पीछे रहने वाला। क्या होता है फिसड्डी शब्द का अर्थ? पीछे रहने वाला। पर राजप्पा ने नागराजन के एल्बम को देखने की इच्छा कभी नहीं प्रकट की, लेकिन जब दूसरे लड़के उसे देख रहे होते तो वह नीची आँखों से देख लेता। सचमुच नागराजन का एल्बम बेहद बेहद प्यारा था, पर राजप्पा के पास जितने टिकट थे उतने नागराजन के एल्बम में नहीं थे। पर खुद उसका एल्बम ही कितना प्यारा था, उसे छू लेना ही कोई बड़ी बात थी। इस तरह का एल्बम यहाँ थोड़ी मिलेगा। एल्बम के पहले पृष्ठ पर मोती जैसे अक्षरों में उसके मामा ने लिख भेजा था, ए एम नागराजन। ठीक है, इस एल्बम को चुराने वाला बेशर्म है। ऊपर लिखे नाम को कभी देखा है? यह एल्बम मेरा है। जब तक घास हरी है और कमल लाल, सूरज जब तक पूर्व से उगे और पश्चिम में छिपे, उसे अनंत काल तक के लिए यह एल्बम मेरा रहेगा। अनंत मतलब जिसका अंत नहीं होता। लड़कों ने इसे अपने एल्बम में उतार लिया। लड़कियों ने झट कॉपियों और किताबों में टीप लिया। तुम लोग ये नकल क्यों करते हो? नकलची कहीं के। नकलची मतलब नकल करना। राजप्पा ने लड़कों को घुड़की दी। सब चुप रहे, पर कृष्णन से नहीं रहा गया। जा जा, जलता है ईशालू कहीं का। मैं कहाँ को जलू? जले तेरा खानदान। ते, मेरा एल्बम उसके एल्बम से कहीं बड़ा है। राजप्पा ने शान बगारी। शान बगारी मतलब उसने अपना बताया कि हाँ मेरी शान है मेरा एल्बम। अरे उसके पास जो टिकटें हैं वह है कहीं तेरे पास? सब क्यों? बस एक इंडोनेशिया का टिकट दिखा दो। अरे पानी भरोगे? हाँ कृष्णन ने छेड़ा उसे फिर से। पर मेरे पास जो टिकट है वह कहाँ है उसके पास? राजप्पा ने फिर ललकारा। उसके पास जो टिकट है वही दिखा दो। कृष्णन भी कम नहीं था। कौन नहीं था? कृष्णन भी बिल्कुल कम नहीं था। ठीक है, दस रुपए की शर्त, मेरे वाले टिकट दिखा दो। तुम्हारा एल्बम तो क्या है? कूड़ा है, मतलब कि कचरा है। कृष्णन चीखा, हाँ हाँ कूड़ा। लड़के जैसे कोरस गाने लगे। कोरस शब्द का अर्थ होता है एक साथ गाया जाने वाला गीत। ठीक है बच्चों, राजप्पा को लगा अपने एल्बम के बारे में बातें करना फालतू है। उसने कितनी मेहनत और लगन से टिकटें बटोरे हैं। सिंगापुर से आए इस पर पार्सल ने नागराजन को एक ही दिन में मशहूर कर दिया। पर दोनों में कितना अंतर है, ये लड़के क्या समझेंगे। राजप्पा मन ही मन कुड़ रहा था, मतलब उसे मन ही मन में उसे गुस्सा भी आ रहा था। SCOOL जाना अब उसे खलने लगा और लड़कों के सामने जाने में शर्म आने लगी। आमतौर पर शनिवार और रविवार को टिकट की खोज में लगा रहता, परंतु अब घर घुसा हो गया था। दिन में कई बार एल्बम को पलटता रहता, रात को लेट जाता। सहसा जाने क्या सोचकर उठता, सहसा मतलब अचानक। ट्रंक खोलकर एल्बम निकालता और एक बार पूरा देखा जाता। उसे एल्बम से चिढ़ होने लगी, मतलब कि वो एल्बम अपने एल्बम को देखकर ही चिढ़ रहा था। उसे लगा एल्बम वाकई कूड़ा हो गया है। अब वो अपने जो दोस्तों की बात थी वो भी क्या सच उसे सही लगने लगी कि एल्बम क्या हुआ, एल्बम तो कूड़ा हो गया मेरा। उस दिन शाम उसने जैसे तय कर लिया था वह नागराजन के घर आ गया। अब कोई कितना अपमान सहे। नागराजन के हाथ अचानक एक एल्बम लगा है। बस यही ना, वह क्या जाने टिकट कैसे जमा किए जाते हैं, एक एक टिकट की क्या कीमत होती है, वह भला क्या समझे। सोचता होगा टिकट जितना बड़ा होगा वह उतना ही कीमती होगा, या फिर सोचता होगा बड़े देश का टिकट कीमती होगा, वह भला क्या समझे। उसके पास जितने भी फालतू टिकट है उन्हें टरकाकर उससे अच्छे टिकट झाड़ लेगा। कितनों को दूं, उसने यूं ही उल्लू बनाया। कितनी चालबाजी करनी पड़ती है। नागराजन भला किस खेत की मूली है। ये सब कौन सोच रहा है? ये सब नागराजन सोच रहा है, सॉरी राजप्पा सोच रहा है ये सब। राजप्पा नागराजन के घर गया और वहां वो जाते जाते मन ही मन में सोच रहा था कि नागराजन भी किस खेत की मूली है। ठीक है, नागराजन राजप्पा नागराजन के घर पहुंचकर ऊपर गया। चूंकि वह अक्सर आया जाया करता था सो किसी ने नहीं टोका। ऊपर पहुंचकर वह नागराजन की मेज के पास पड़ी कुर्सियों पर बैठ गया। कुछ देर बाद नागराजन की बहन कामाक्षी ऊपर आई। भैया शहर गया है। अरे हाँ, तुमने भैया का एल्बम देखा? उसने पूछा। कामाक्षी ने क्या पूछा? क्या तुमने अपने मेरे भैया का एल्बम देखा? हम्म, राजप्पा को हाँ कहने में हैकड़ी हो रही थी। बहुत सुंदर एल्बम है ना? सुना है SCHOOL भर में किसी के पास भी इतना बड़ा एल्बम नहीं है। तुमने तुमसे किसने कहा? भैया ने। वह कुड़ गया। वह फिर से क्या चिढ़ गया था। बड़े से क्या मतलब हुआ? आकार में बड़ा होता एल्बम बड़ा हो गया। उसकी चिड़चिड़ाहट साफ थी। कामाक्षी कुछ देर तक वहीं रही, फिर नीचे चली गई। राजप्पा मेज पर बिखरी किताबों को टटोलने लगा। अचानक उसका हाथ दराज के ताले से टकरा गया। उसने ताले को खींचकर देखा, बंद था। क्यों ना उसे खोलकर देख लिया जाए। वो वहां पे बैठा था नागराजन के घर पर और उसने क्या किया, जब उसका हाथ दराज के ताले पटका तो उसने सोचा कि इसे क्यों ना मैं खोलकर देख लूं। मेज पर से उसने चाबी ढूंढ निकाली और चाबी भी उसने ढूंढ ली। सीढ़ियों के पास जाकर उसने एक बार झांक कर देखा, फिर जल्दी से जल्दी में दराज खोली। एल्बम ऊपर ही रखा हुआ था। पहला पृष्ठ खोला, उन वाक्यों को उसने दोबारा पढ़ा। उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। एल्बम को झट कमीज के नीचे घोंस लिया, मतलब डाल दिया और दराज बंद कर दिया। सीढ़ियां उतरकर घर की ओर भागा। घर जाकर सीधा पुस्तक की अलमारी के पास गया और पीछे की ओर एल्बम छिपा दिया। उसने बाहर आकर झांका, पूरा शरीर जैसे जलने लगा, गला सूख रहा था और चेहरा तमतमाने लगा था। रात आठ बजे अप्पू आया। हाथ पांव हिलाकर उसने पूरी बात कह सुनी। सुना तुमने नागराजन का एल्बम खो गया। हम दोनों शहर गए हुए थे, लौटकर देखा तो एल्बम गायब। राजप्पा चुप रहा। उसने अप्पू को किसी तरह टाला। उसके जाते ही उसने झट कमरे का दरवाजा भिड़ा लिया और अलमारी के पीछे से एल्बम निकाल कर देखा। उसे फिर छिपा दिया। डर था कहीं कोई देख देख न ले। देखो बच्चों, एल्बम दोनों के पास था, लेकिन जिसका अच्छा था उस वजह से, जैसे नागराजन का बहुत अच्छा एल्बम था तो नागराजन को तो इस बात का नहीं पता था कि राजप्पा का भी एल्बम था और उसमें उसने मेहनत से उसे बनाया था। लेकिन राजप्पा क्या हो गया, नागराजन के एल्बम को देखकर बहुत ही उसके मन में ईर्ष्या की प्रवृत्ति आ गई थी और इसी ईर्ष्या की प्रवृत्ति ने उसके साथ क्या किया, उसने वह वहां से चुरा लिया था।
रात में खाना नहीं खाया, पेट जैसे भरा हुआ था। सारा घर चिंतित हो गया, उसका चेहरा भयानक हो गया था। किसका? राजप्पा का, क्योंकि उसने क्या की थी? उसने बच्चों चोरी की थी। रात उसने सोने की कोशिश की पर नींद नहीं आई। एल्बम सिरहाने तकिए के नीचे रखकर सो गया। सुबह अप्पू दोबारा आया। राजप्पा तब भी बिस्तर पर बैठा था। अप्पू सुबह नागराजन के घर होकर आया था। कल तुम उसके घर गए थे? अप्पू ने पूछा। राजप्पा राजप्पा की सांस जैसे ऊपर की ऊपर और नीचे की नीचे रह गई। फिर सिर हिला दिया। वह जिस तरह चाहे सोच ले। कामाक्षी ने कहा था कि हमारे जाने के बाद खाली तुम वहां आए थे। अप्पू बोला। राजप्पा को समझने समझते देर नहीं लगी। अब सब उस पर शक करने लगे हैं। कल रात से नागराजन लगातार रोए जा रहा है। उसके पापा शायद पुलिस को खबर दे, अप्पू ने फिर कहा। राजप्पा फिर भी चुप रहा। उसके पापा डीएसपी के दफ्तर में ही तो काम करते हैं। बस वह पलक झपक दे और पुलिस की फौज हाजिर। अप्पू जैसे आग में घी डाल रहा था। यह तो भला हुआ कि अप्पू का भाई उसे ढूंढता हुआ आ गया और अप्पू चलता बना। उस समय यह हुआ कि अप्पू का भाई उसे ढूंढने के लिए आया और अप्पू उस समय वहां से चला गया। कहाँ से? राजप्पा के घर से। राजप्पा के पापा दफ्तर चले गए थे। बाहर का किवाड़ा बंद था। राजप्पा अभी तक बिस्तर पर बैठा हुआ था। आधा घंटा गुजर गया और वह उसी तरह बैठा रहा। तभी बाहर की सांकल खटकी, मतलब कि दरवाजा खटखटाया। पुलिस, राजप्पा बुद्ध बताया। भीतर सांकल लगी थी। दरवाजा खटखटने की आवाज तेज हो गई। राजप्पा के तकिए के नीचे ने राजप्पा ने तकिए के नीचे से एल्बम उठाया और ऊपर भागा। अलमारी के पीछे छिपा दे। नहीं, पुलिस ने अगर तलाशी ली तो पकड़ा जाएगा। एल्बम को कमीज के नीचे छिपाकर वह नीचे आ गया। बाहर का दरवाजा अब भी बज रहा था। कौन है? अरे दरवाजा क्यों नहीं खोलता? अम्मा भीतर से चिल्लाई। थोड़ी देर और हुई तो अम्मा खुद ही उठकर चली आएगी। तब घर के अंदर से अम्मा चिल्ला रही थी, अरे दरवाजा क्यों नहीं खोल रहा? तो वो फटाफट गया और जाकर उसने दरवाजा खोला। राजप्पा पिछवाड़े की ओर भागा। जल्दी से बाथरूम में घुसकर दरवाजा उसने बंद कर दिया। अम्मा ने अंगीठी पर गर्म पानी की देगची चढ़ा रखी थी। उसने एल्बम को अंगीठी में डाल दिया। एल्बम जलने लगा। उसने क्या किया? उसके पास जो एल्बम था नागराजन का, उसने वह अंगीठी में डाल दिया। अब वो क्या हो गया? वह जलने लगा। कितने प्यारे टिकट थे। राजप्पा की आंखों में आंसू आ गए। राजप्पा ने उस एल्बम को देखा। वो बहुत ही सुंदर था एल्बम, और इस ईर्ष्या में उसने उस एल्बम को चुराया और, और उसे जला दिया। तभी अम्मा की आवाज आई, जल्दी से आ तो नहाकर, नागराजन तुझे ढूंढता हुआ आया है। राजप्पा ने निक्कर उतार दी और गीला तौलिया लपेटकर बाहर आ गया। कपड़े बदलकर वह ऊपर गया। नागराजन कुर्सी पर बैठा हुआ था। उसे देखते ही बोला, मेरा एल्बम खो गया है यार। उसने क्या कहा? मेरा तो एल्बम खो गया यार। उसका चेहरा उतरा हुआ था। काफी रोकर आया था शायद।
कहाँ रखा था तुमने? राजप्पा ने पूछा। शायद दराज में, शहर से लौटा तो गायब। नागराजन की आंखों में आंसू आ गए। राजप्पा से चेहरा बचाकर उसने आंखें पोंछ ली। रो मत यार, राजप्पा ने उसे पुचकारा। वह फफक फफक कर रो दिया। राजप्पा झट नीचे उतर गया। एक मिनट में वह ऊपर नागराजन के सामने था। उसके हाथ में उसका अपना एल्बम था। लो, यह रहा मेरा एल्बम, अब इसे तुम रख लो। ऐसे क्यों देख रहे हो? मजाक नहीं कर रहा, सच कहता हूँ, इसे अब तुम रख लो। बहला रहे हो यार। नागराजन क्या कहता है कि बहला रहे हो क्या मुझे? नागराजन को जैसे यकीन ही नहीं हुआ कि राजप्पा अपना एल्बम उसे दे रहा है। नहीं यार, सचमुच तुमको दे रहा हूँ, रख लो। राजप्पा भला अपना एल्बम उसे दे दे, कैसा चमत्कार है। नागराजन को अब भी यकीन नहीं आ रहा था, पर राजप्पा अपनी बात बार बार दोहरा रहा था। उसका गला भर आया था। ठीक है, मैं इसे रख लेता हूँ, पर तुम क्या करोगे? तो नागराजन ने पूछा, अब तुम क्या करोगे अगर मैं इसे रख लूंगा तो? मुझे नहीं चाहिए। क्यों, तुम्हें एक भी टिकट नहीं चाहिए? नहीं, पर तुम कैसे रहोगे बगैर किसी टिकट के? रोता क्यों है यार, ले इस एल्बम को तू ही रख ले, इतनी मेहनत की है तूने। नागराजन बोला। क्या बोला नागराजन? तूने तो एल्बम को तू ही रख, तूने बहुत मेहनत की है इसके लिए। नहीं, तुम रख लो, लेकर चले जाओ, जाओ चले जाओ यहाँ से। वह चीखा और फूट फूट कर रो दिया। नागराजन की समझ में कुछ नहीं आया। वह एल्बम लेकर नीचे उतर गया। कमीज से आंखें पहुंचता हुआ राजप्पा भी नीचे उतर आया। दोनों साथ साथ दरवाजे तक आए। बहुत बहुत धन्यवाद, मैं घर चलूं? नागराजन सीढ़ियां उतरने लगा। सुनो राजू, उसने क्या कहा? सुनो राजू, राजप्पा ने पुकारा। नागराजन ने उसे पलट कर देखा। एल्बम दे दो, मैं आज रात जी भर कर इसे देखना चाहता हूँ, कल सुबह तुम्हें दे दूंगा, दे जाऊंगा। क्या कहता है राजप्पा? सुनो राजू, इसने नागराजन ने राजप्पा को कहा कि तुम ये एल्बम मुझे दे दो, मैं आज रात जी भर कर इसे देख लूं और फिर मैं कल तुम्हें दे दूंगा। ठीक है, नागराजन ने उसे एल्बम लौटा दी और चला गया। राजप्पा ऊपर आया, उसने दरवाजा बंद कर लिया और एल्बम को छाती से लगाकर फूट फूट कर रो दिया। देखिए बच्चों, ईर्ष्या में आकर राजप्पा ने बहुत ही गलत कार्य किया, लेकिन उसको अपनी गलती का एहसास भी हुआ। वो एहसास भी कब हुआ? जब उसने नागराजन का एल्बम जला दिया था। अगर यह उसके मन में पहले ही आ जाती कि मुझे ईर्ष्या ना करके नागराजन का एल्बम उसे लौटा देना चाहिए था, वो उसने नहीं किया, क्योंकि वो जब जल गया उसके बाद उसके मन में आया कि नहीं, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, और वो बहुत इसके लिए उसने पछतावा भी किया। तो बच्चों, कैसी लगी कहानी राजप्पा और नागराजन के टिकट एल्बम की, मतलब कि डाक टिकट के एल्बम की? मैं।
आशा करती हूँ कि आपको ये कहानी बहुत अच्छी लगी होगी और आपको भी इससे सीख मिली होगी कि हमें ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए। हमारे पास जितनी चीज़ें होती है, जितनी वस्तुएं होती है, हमें उतना ही उसका उसमें खुश रहना चाहिए। ठीक है बच्चों? तो बच्चों, आज ये कहानी हमने पढ़ी और नेक्स्ट क्लास में हम इस पाठ के शब्दार्थ और इसके प्रश्न उत्तर लेंगे। ठीक है बच्चों? और ये कहानी आप स्वयं भी पढ़ेंगे। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो आप इस वीडियो को देखिए, समझिए और इस कहानी के बारे में पूरा आप समझ जाएंगे। और इसके अंतर्गत जो भी शब्दार्थ, वैसे तो मैंने इस वीडियो में आपको बीच बीच में से शब्दों के अर्थ बताए हैं, ठीक है, तो आप इस सबको पूरा रीड करिएगा और इसे समझिएगा। आगे आपको मैं इसके शब्दार्थ करवा दूंगी और सारा कार्य जो भी मैं आपको दूं वो आप अपनी कॉपी में सफाई से करेंगे। ओके बच्चों, ओके।